नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूटूग चैनल योग नमस्ते में कैसे हैं आप सभी? मैं हूँ आपकी योगा टीचर जयाब दोस्तों आज का विशे काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि हम बात कर रहे हैं कबस? कॉंस्टिपेशन पे कॉंस्टिपेशन एक डंभीर समस्या है और आज की डेट में कॉमन है ये प्रॉब्लम सभी को है कहीं न कहीं सभी इससे जूज रहे हैं ये एक लाइफस्टाइल डिसॉर्डर है कॉंस्टिपेशन को अगर सही समय पे इलाज नहीं किया गया तो ये काफी chronic diseases को शरीर में जन्दे देता है क्योंकि इस condition में इस अवस्था में शरीर में toxins रिलीज होते हैं जो आपके blood stream में मिल जाते हैं आपके रक्त में मिल जाते हैं और धीरे धीरे ये आपके vital organs major organs को खराब करने लगते हैं तो सोची अगर आपके major organs खराब धीरे धीरे होने लगें आपका hurt, lungs, pate, आते तो आपका शरीर कितना कमजोर हो जाएगा और कमजोर पर तो कोई भी अटाक कर देता है constipation बहुत लंबे समय तक अगर शरीर में टिकता है तो आपको cancer भी हो सकता है कई बार हमने ऐसे news सुनी है कि cancer हो जाता है और हमें पता नहीं चलता है cancer किस वज़े से हुआ है constipation भी एक major कारण है आज की वीडियो में बात करेंगे कि toilet जो हमारी निसकाशन क्रिया है toilet में बैठने का सही तरीका क्या है चाहे वो आपका भारतिय शैली है चाहे वो आपका western शैली है और toilet से पहले सुबह सुबह toilet से पहले आपको कौन-कौन से आसन प्रणायाम करने चाहिए और few morning tips भी मैं दूँगी तो पूरा वीडियो रहान से देखिएगा क्योंकि constipation actually एक गंभीर समस्या है अगर आप सो गंभीर नहीं मानते तो मानना शुरू कर दीजिए तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमाया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए and hit the bell icon वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं जरूर शेयर करें इस वीडियो को लेके आपके मन में कोई प्रश्न है कोई सवाल है तो हमें कमेंट करके जरूर पूछें let's start सबसे पहले हम बात करें कि भारती शेली कि निस्काशन के समय टॉलेट में हमें कैसे बैठना चाहिए तो जो पोज बनता है वो है गार्लेंड पोज मलासना पोज जब हम भारती शेली बैठते तो इस तरीक से बैठेंगे पैरों को टूफिट डिस्टेंस का जितना जादा खोल सके खोलेंगे अपने गुटनों को स्प्रेड करें अपने गुटनों के मदद से भी स्प्रेड कर सकते हैं यहां पे कमर गर्दन सीधी रखनी है और माइंड रिलाक्स जो आपका अब्डॉमन एरिया है वो खुला रहेगा जितना जादा आप खोलेंगे उतना बैटर है यहां पे सांसों को शांत कर दें मन को शांत कर दें holding यह आपका पौस हो गया अब यहां पे निसकाशन के समय पे जोर लेंगे तो कि कंस्टिपेशन 상황 का एक बगधा nhi शोड़ नाव को ओस्तिपेशन के समय लिए अगर तनाव को वो रहा है उसे होने दे और ऐसा आप प्रैक्टिस करें आपको रिजल्ट एक हफते में दिखने लगेगा यह बहुत ही एफेक्टिव इसे साइट से भीगबा देख लें तो इस तरीके से आपको निश्काशन के समय बैठना है माइंड को रिलाइस सकना है माइंड और फोकस आपका वही होना चाहिए जो कार करने के लिए आप बैठें तो इस समय में कोई और कारे नहीं करेंगे कुछ लोग अबार पंडे लगते हैं मोडाइल देखने लगते हैं वो काम ट्वालेट में नहीं करना है अब हम बात करेंगे कि वेस्टन शैली में कैसे बैठना कि जब आप बैठते हैं cha bespana अब यहाँ बैठते हैं तो झब आप बैठते हैं कामपयडिबली बैठे यहाँ जीतना उपन कर सकते हैं और अब यहाँ पर मैं जास बैग लेग रहाए हूँ अपने पैरउको त्फ़छा उपर पर जब जखे हैं बलॉक सपोर्ट से आपक छ पूरा फोकस अपने अप्डोमन एरिया पे अपने निश्काशन एरिया पे लेके जाएं और जो सहज क्रिया नॉर्मल क्रिया होनी है उसे होने दे कब्स के लिए दो मॉर्निंग टिप है सबसे पहला कि जब आप सुबह उठेंगे तो आधे गंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है आपको अपना माइंड रिलाक्स रखना है ऐसा कोई भी काम नहीं करना जिससे आपका माइंड टेंस हो जाए कि सुबह सुबह उठते ही न ग्लास गुनगुना पानी पीना है गुनगुना गरम पानी पीना है एक ग्लास पीने के बाद फिर एक और ग्लास आप गुनगुना पाने पीएंगे जिसमें आप थोड़ा सा निम्बू मिलाएंगे आधा निम्बू मिलाएंगे और नमक से कोई दिक्कत नहीं है तो थोड दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसका परपास ही यही है कि आप अच्छे से फ्रेशन अप हो जाएं। सबसे पहला आसन है पवन्मुक्त आसन, विंड रिलीजिंग पोस। तो दो गलास पाने पीने के पांच मिनट बाद आप मैट पे लेट जाएं या बेट पे लेट जाएं। कमर गदन सीधी है, एक बार पूरी बॉड़ी को स्ट्रेच कर लें। रिलाक्स, हाथ बगल में हैं, शरी सीध। सास बरते हुए, राइट लेको पर उठाएं। सास शोड़ते हुपर, गुटने से मोड़े, सीधने से लगाएं। लंबी गहरी सास लें छोड़ें, फाइब टाइम्स। साज बरते पहर सीज़ा साज शोड़ते वे नीची अदल है साज बरते उपर साज शोड़ते वे गुटने को सीमे से लगाएं यहाँ पे फाइब टाइम्स बीब बीदिंग करेंगे जब कम्प्लीट हो जाए साज बरते पहर सीज़े साज शोड़ते वे टैर नीची अब दोनों पहर से करेंगे साज बरें साज शोड़ते गुटने से मोड़े सीमे से लगाएं यहाँ पे फाइब टेंज डीब बीद करें जब कम्प्लीट हो जाए साज बरते पहरों को सीज़े रिलाक्स करें दूसरा आसन हमारा ट्विस्टिंग दोनों हाथों को 180 डिग्री खोले पेरों को गुट्टे से मोड़ ले मरकट आसन डीटू नीज जोईंग, फुट्टू पुट जोईंग अब यहाँ पर साज बरें साज शोड़ते वे ट्विस्ट दोनों को अपने लेप साइट लेके गए गर्दन को राइट साइड ट्विस्ट साज भरते वे सेंटर साज शोड़ते वे ट्विस्ट साज भरते वे सेंटर रिलाक्स तो यह भी ट्विस्टिंग आपको कम से कम 10 से 15 बार करने है और तीसरा आसन है आपका मलासना मलासना करने के लिए पैरों को टूफिट डिस्टन्स में खोल लिया है आपने हाथों को इस तरीके से नमस्कार मुत्रा में कोहनी के मदद से घुटनो कौल खोले कमर गदन सीदी माइंड रिलाक्स अब यहाँ पे 5 बार लंबी गहरी सांस ले 5 बार लंबी गहरी सांस छोड़े अगर आपको इस तरीके से बैटने में दिक्कत हो रही है तो आप सपोर्ट भी ले सकते हैं आप अपने बटक के नीचे ब्लॉक सपोर्ट या फिर टौवल रोल करके भी रख सकते हैं बैटने के लिए ये भी आपको हेल्प करेगा मलासना में आप थोड़ा और लबमा समय बैट पाएंगे ये तीनों आसन करने के बाद करेंगे एक प्रणायाम और वो है अनुलोम विलोम अनुलोम विलोम आपके नर्वस सिस्टम को बैलन्स कर देता है करने का परपस ही है कि किसी भी तरह का अगर स्ट्रेस फिर भी एक्जिस्ट करता है अगर है रात में कोई स्ट्रेस आया सुबह उठते कोई स्ट्रेस आया तो अनुलोम विलोम करने से आपका stress कम हो जाएगा, nervous system balance हो जाएगा और आपको निस्काशन में मदद मिलेगी तो इसे करने के लिए comfortably सुखासन में बैठ जाए left hand ज्यान मुद्रा में है, right hand विश्नु मुद्रा में है यह आपके अनुलोम विलोम की मुद्रा है पांची गिन्ती में सांस ले, पांची गिन्ती में सांस छोड़े left से सांस बरेंगे, right से छोड़े फिर right से सांस बरें, left से छोड़े यह एक round है, ऐसे आप five rounds करने घिरे घरे करेंगे तो mind जादा relax रहेगा और दोस्तों constipation को लेके अगर आप वाकरी में परशान है तो उसे हलके में मत लीजे क्योंकि यह आपकी chronic problems की जड़ हो सकती है आज के वीडियो में जो मैंने आपको उपचार बताये हैं जो तरीका बताया है उसे जरूर अपना है और आपको result एक ही हफते में देखने को मिल जाएगा और अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर लीजे इस चैनल पर आपको मिलेगा योगा प्रेग्नेंसी रिलेटेड इन्फरमेटिव वीडियो इस चैनल पर और भी वीडियो उन्हें भी जरूर देखें और अपने अनभव को हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको कैसा लगा कैसा महसूस हुआ कोई तकलीफ तो नहीं है जल से जल हम उस पे रिपलाई करने की कोशिश करेंगे और इसी के साथ मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्याल लखें खुश रहें, स्वस्त रहें नमस्ते